आज इस वीडियो में आपको टॉप 10 हाइब्रिड सरसों की वैरायटी की संपूर्ण जानकारी दी जाएगी, तो किसान भाइयों कृपा करके इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना है। किसान भाइयों, जैसा कि आप जानते हैं, सरसों भारतीय कृषि का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और भारत दुनिया में सबसे बड़े सरसों उत्पादक देशों में से एक है। यह रबी सीजन की मुख्य फसल होती है, जिसे खाद्य तेल, मसाले और दवाओं के लिए प्रयोग किया जाता है। सरसों की खेती किसानों के लिए एक फायदेमंद व्यवसाय है, क्योंकि यह कम समय में अच्छी उपज और मुनाफा देती है। हाइब्रिड बीजों के उपयोग से उपज की गुणवत्ता और उत्पादन दोनों में वृद्धि होती है। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना, जिससे कि इसी प्रकार की वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो आइए किसान भाइयों शुरू करते हैं कि टॉप 10 हाइब्रिड सरसों की वैरायटी कौन कौन सी है। नंबर एक, pioneer 45 S छियालीस मस्टर्ड। यह संकर किस्म मध्यम परिपक्वता के साथ उच्च तेल प्रतिशत और मोटे दानों वाली होती है। 90 से 110 दिनों में परिपक्व होकर अच्छी उपज देती है। नंबर दो, pioneer 45 S सैंतालीस मस्टर्ड। यह किस्म ज्यादा फुटाव वाली होती है और 122 से 125 दिनों में परिपक्व होती है। नंबर तीन, अदवंता 414 मस्टर्ड। यह शक्तिशाली रोग प्रतिरोधी किस्म है। यह किस्म 120 से 125 दिनों में परिपक्व होती है। बुवाई अक्टूबर से नवंबर में की जा सकती है और इसका उच्च उत्पादन और बेहतर तेल प्रतिशत इसे किसानों के लिए लाभदायक बनाता है। नंबर चार, shriram 1666 mustard. यह लंबी शाखाओं वाले पौधे वाली होती है। यह किस्म 128 से 130 दिनों में परिपक्व होती है। बुवाई अक्टूबर से नवंबर में की जाती है और अधिक तेल प्रतिशत के साथ उच्च उत्पादन प्रदान करती है। नंबर पाँच, Star 10 से 15 मस्टर्ड। इसकी बुआई अक्टूबर से नवंबर में की जाती है। इसकी उपज 12 से 15 क्विंटल पर एकड़ होती है। यह किस्म 41 से 42 परसेंट तक तेल की मात्रा प्रदान करती है। Number छह, crystal kesari gold hybrid mustard. यह किस्म जल्दी परिपक्वता अवधि वाली है, 100 से 110 दिन में तैयार हो जाती है। इस किस्म के दानों का रंग भूरा केसरी होता है और पौधों की ऊंचाई 140 से 160 सेंटीमीटर होती है। सरसों का दाना मोटा और प्रति एकड़ उत्पादन लगभग 10 से 12 क्विंटल होता है। नंबर सात, Mahyco MRR 8030 hybrid mustard. सरसों की यह किस्म 125 से 130 दिनों में तैयार हो जाती है। पौधों के संपूर्ण भागों में ऊपर से नीचे तक ज्यादा फलियां होती है।
पौधों में ज्यादा शाखाएं, मध्यम आकार के आकर्षित दाने और ज्यादा उत्पादन देने वाली किस्म है। Number आठ, Kamadgiri Durga hybrid mustard. इस किस्म की फसल अवधि 125 से 130 दिन की होती है। पौधों की ऊंचाई 205 से 210 सेंटीमीटर होती है और इसकी बुवाई आप सभी प्रकार के मिट्टी में कर सकते हैं। सरसों का दाना मोटा वजनदार होता है और प्रति एकड़ उत्पादन 15 से 16 क्विंटल तक होता है। Number नौ, Rasi bullet mustard. इस किस्म की फसल अवधि 105 से 115 दिन की होती है। सरसों का दाना मोटा आकर्षक होता है। इस किस्म की बुवाई आप सभी प्रकार की मिट्टी में कर सकते हैं और फसल को कम सिंचाई की आवश्यकता होती है तथा प्रति एकड़ उत्पादन ज्यादा प्राप्त होता है। नंबर दस, राशि 1604 हाइब्रिड मस्टर्ड। यह किस्म मध्यम फसल अवधि 125 से 135 दिनों की है। प्रति पौधों में ज्यादा फलियों की संख्या और मोटे वजनदार दाने तथा तेल की मात्रा ज्यादा होती है। इस किस्म की बुवाई आप सभी प्रकार की मिट्टी में कर सकते हैं और ज्यादा उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाइयों, दी गई जानकारी आपको जरा भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर देना है।